नमस्कार दोस्तों, Vishal Sharma advocate court marriage office में यानी कि सीएमओ में आज एक नई वीडियो के साथ में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। काफी सारे कपल्स हमसे पूछते हैं कि सर क्या सचमुच में एक दिन में कोर्ट मैरिज हो सकती है? अगर जो लड़का लड़की बालिग हो चुके हैं। काफी सारे ऐसे कपल्स के हमारे पास में कमेंट्स आते हैं, जिन कमेंट्स को मैं खुद भी पढ़ता हूं दोस्तों, और हमारे व्हाट्सएप के ऊपर भी काफी सारे कपल्स के ऐसे मैसेज आते हैं जो हमसे सवाल करते हैं कि सर हम लोग बालिग हो चुके हैं, लेकिन हमने अपने राज्य में पता किया है जहां पर हम लोग रहते हैं, तो वहां पर बता रहे हैं कि कम से कम 30 से 35 दिन का समय लगेगा, या 2 महीने का समय लगेगा, या 45 से 90 दिन का समय लगेगा। तो क्या हमारी एक दिन में हमारी कोर्ट मैरिज हो सकती है? एक दिन में हमारी शादी हो सकती है? क्या हम एक दिन में पति पत्नी बन सकते हैं या नहीं? तो दोस्तों आज की मेरी वीडियो इस टॉपिक के ऊपर है, जिसमें कि आज मैं आपको विस्तार से मैं जानकारी दूंगा, जिससे कि आपके कोई भी अगर ऐसे डाउट अगर हैं कोर्ट मैरिज से रिलेटेड, तो आपके वो सारे डाउट आपके माइंड से क्लियर हो सकेंगे। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों कि कोर्ट मैरिज हमारे भारत में आप चाहे किसी भी राज्य में अगर रहते हैं तो आप वहां पर भी आप कोर्ट मैरिज कर सकते हैं। लेकिन कोर्ट मैरिज का प्रोसेस भारत के जो विभिन्न राज्य हैं उसमें अलग-अलग उसमें प्रक्रियाएं हैं कोर्ट मैरिज करने की, अलग-अलग वहां पर समय लगता है। जैसा कि अगर उत्तराखंड की बात करें तो वहां पर हो सकता है कि समय तकरीबन एक महीने से डेढ़ महीने का समय लगे वहां पर कोर्ट मैरिज करने में, या अगर आप पंजाब में जाएंगे तो वहां पे एक डेढ़ महीने का समय लग सकता है, या राजस्थान में अगर आप जाते हैं तो वहां पर ऐसा है कि कम से कम 45 से 90 दिन का समय लग सकता है कोर्ट मैरिज करने में, या अगर आप मध्य प्रदेश में मैरिज करते हैं तो वहां पर भी एक से डेढ़ महीने का समय लग सकता है मैरिज करने में। तो पूरे भारतवर्ष में अगर आप अपनी कोर्ट मैरिज अगर करना चाहते हैं तो पूरे भारतवर्ष में किसी भी राज्य में आप अपनी कोर्ट मैरिज कर सकते हैं, लेकिन वहां पर समय ज्यादा लगता है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि सबसे कम समय में आप अपनी शादी कहां से कर सकते हैं, सबसे कम समय में आप अपनी मैरिज करने के बाद में रजिस्ट्रेशन कहां से करवा सकते हैं, जिसमें कि आपको किसी प्रकार से भी कोई परेशानी नहीं होने वाली है, ना ही किसी के घर पे कोई नोटिस जाएगा, ना ही किसी के माता-पिता को बुलाया जाता है, और ना ही किसी के घर पे कोई किसी प्रकार का कम्युनिकेशन कोर्ट से किया जाता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि पूरे भारतवर्ष में से चाहे किसी भी राज्य में से अगर आप लोग हैं तो आप गाजियाबाद के अंदर आकर आप एक दिन में अपनी शादी कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में जो है दिल्ली के नजदीक, तो आप गाजियाबाद में आकर एक ही दिन के अंदर आप लोग अपनी शादी कर सकते हैं दोस्तों।
वहां पर मंडे टू फ्राइडे आप अपनी मैरिज करने के लिए आ सकते हैं। और इसकी सबसे बड़ी अच्छाई दोस्तों इस प्रोसेस की यह है कि अगर आप गाजियाबाद में आकर आप अपनी शादी अगर करते हैं तो कभी भी किसी के भी घर पे कभी किसी प्रकार से कोई नोटिस नहीं जाता, ना ही किसी को बताया जाता है, ना ही किसी के माता पिता से कोई संपर्क स्थापित किया जाता है। और मात्र तीन से चार घंटे में आप लोग पति पत्नी बन जाते हैं और आप कोर्ट का सर्टिफिकेट लेके आप अपने घर जा सकते हैं। जी हां दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि मात्र तीन से चार घंटे का इसमें समय लग जाता है। अब इसकी मैं दोस्तों आपको प्रक्रिया बता देता हूं कि तीन से चार घंटे का समय कैसे लगता है। तो दोस्तों जब आप अपनी मैरिज करने के लिए यहां पर आप आते हैं Court Marriage Office के अंदर, तो सबसे पहले आपकी आर्य समाज मंदिर में जो शादी होती है वो आपकी परफॉर्म करवाई जाती है। आर्य समाज मंदिर के जो पुजारी होते हैं वो पूरे हिंदू विधि विधान के साथ में आपकी शादी वहां पर करवाई जाती है और आपके अग्नि के समक्ष वहां पर फेरे भी करवाए जाते हैं। और वहां पर जब आपकी शादी पूरे हिंदू विधि विधान के साथ में संपन्न हो जाती है, उसके बाद में गाजियाबाद में तहसील के अंदर मैरिज रजिस्ट्रार साहब के सामने दोस्तों आप लोग जाते हैं हमारे साथ में, आपके सारे डॉक्यूमेंट्स हम लोग बनाते हैं, आपकी पूरी फाइल कंप्लीट होती है, मंदिर की आपकी फाइल अलग बनती है और जो मैरिज रजिस्ट्रेशन की फाइल है वो अलग बनती है। तो मंदिर में शादी करने के बाद आप गाजियाबाद में तहसील में मैरिज रजिस्ट्रार साहब के सामने आप जाते हैं, वहां पर आपके बयान भी होते हैं और आपके जो गवाह होते हैं दो, जो आपकी मैरिज में गवाह होते हैं, जिन्होंने आपकी शादी होती हुई देखी होती है, वो भी वहां पर विटनेस लगते हैं, उनके भी डॉक्यूमेंट्स वहां पर तहसील में मैरिज रजिस्ट्रार साहब के सामने फाइल में लगवाए जाते हैं। और इसी के साथ दोस्तों जब आपके बयान मैरिज रजिस्ट्रार साहब के सामने हो जाते हैं गाजियाबाद में, तब मैरिज रजिस्ट्रार साहब आपको मैरिज का सर्टिफिकेट इश्यू करते हैं, जो सर्टिफिकेट आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। गवर्नमेंट आपको सर्टिफिकेट देती है और आप उस सर्टिफिकेट को तत्काल आप अपने मोबाइल के ऊपर ऑनलाइन आप गवर्नमेंट पोर्टल के ऊपर जाकर चेक कर सकते हैं। तो जब आप अपना मैरिज सर्टिफिकेट चेक करेंगे तो जैसा कि मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब आपका मैरिज सर्टिफिकेट आपको मिल जाता है तो मैरिज सर्टिफिकेट के ऊपर गवर्नमेंट वेबसाइट भी लिखी हुई आती है, आपका एप्लीकेशन आईडी लिखा हुआ आता है और किस समय किस डेट को कितने बजे आपका मैरिज सर्टिफिकेट इशू हुआ है वो सारी डिटेल आपके मैरिज सर्टिफिकेट के ऊपर लिखी हुई आती है। तो जैसे ही मैरिज सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा तब आप जो गवर्नमेंट वेबसाइट आपके मैरिज सर्टिफिकेट के ऊपर लिखी हुई है उस गवर्नमेंट पोर्टल के ऊपर जाकर आप अपना मैरिज सर्टिफिकेट तत्काल आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आप चेक कर सकते हैं। वहां पर आपका मैरिज सर्टिफिकेट आपको हिंदी में भी दिखाई देगा और इंग्लिश में भी वहां पर पीडीएफ फॉर्म के अंदर आपको जरूर दिखाई देता है, जिससे कि आप लोग ये संतुष्ट हो जाते हैं, आपको ये पूरी तरीके से विश्वास हो जाता है कि आपकी शादी पूरी तरह जेन्युइन हुई है, पूरी ऑथेंटिक शादी आपकी है और आपको गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट आपको मिला है। जी हां दोस्तों, इस पूरे प्रोसेस के अंदर जैसा कि मैंने आपको बताया सिर्फ मात्र तीन से चार घंटे का इसमें समय लगता है और तीन से चार घंटे में आप लोग पति पत्नी हो जाते हैं, लीगली हस्बैंड वाइफ आप लोग बन जाते हैं। और जब तक आप स्वयं किसी को नहीं बताएंगे तब तक किसी को भी नहीं पता चलता कि आपकी शादी हुई है या नहीं हुई है।
तो दोस्तों, अगर आप इस वीडियो से जुड़े कुछ भी अगर आपके सवाल हैं या आप अपनी कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं या आप जिनके साथ में अपने पार्टनर के साथ जिनके साथ आप अपनी कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं या जो अगर आपके ऐसे फ्रेंड्स हैं जो अपनी कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं, तो आप मेरी ये वीडियो ऐसे अपने दोस्तों के साथ में आप लोग जरूर शेयर कीजिएगा, जिससे कि ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी ऐसे व्यक्तियों तक पहुंच सके जो अपनी कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं, जिन्होंने डिसाइड कर लिया है कि वो अपनी शादी किन के साथ करना चाहते हैं और अब फाइनली वो पति पत्नी बनकर एक साथ रहना चाहते हैं। तो दोस्तों, अगर इस वीडियो से जुड़े और कुछ भी अगर आपके सवाल हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में भी आप लिख के आप हमसे पता कर सकते हैं। हमारे द्वारा, हमारे स्टाफ के द्वारा आपके उन सभी प्रश्नों के उत्तर जरूर दिए जाएंगे। तो इसी प्रकार दोस्तों बने रहिएगा Court Marriage Office के साथ में। और यदि आप Court Marriage Office में आने के लिए या कोर्ट मैरिज करने की अगर आप बुकिंग कराना चाहते हैं तो आप सुबह 10 बजे से लेकर शाम को सिर्फ 7 बजे तक आप हमारे नंबर पे कॉल करके जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं। कोर्ट मैरिज में क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे उसके बारे में भी आप पता कर सकते हैं। अगर आप अपनी बुकिंग कराना चाहते हैं तो उसके बारे में भी आप हमें कॉल करके पूरी जानकारी आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। तो इसी प्रकार दोस्तों अपना प्यार बनाए रखिए, बने रहिएगा Court Marriage Office के साथ में। हम बहुत जल्द मिलेंगे दोस्तों एक नई वीडियो के साथ में। Thanks for watching this video.